हाई फ्रेंड्स मैं उस्भा शेनल पे ट्रेनर एंड लाइफ कोच पटवारी की एक्जाम की तेयारी कर रहे हम और पंचायती राज से समंदिस कोश्चन्स हम देख रहे हैं उसमें कुछ महत्पून समीतियां होती है जो याद नहीं होती है उसमें परिशानी आती है तो उसके लिए एक ट्रिक है कि हम केसे उनके नाम और उनके सन केसे याद रखें देखें एक क्या बोलती है कि बस ये पट्टी याद रखना है आपको बस गी अदा जी से एसपी है ये लाइन हम याद कर लें बस गी अदा जी से एसपी है ब से बलवंत राय महता समीती कब बनी उननिस सो सत्तावन में बस गी अदा जी से एसपी है उननिस सो सत्तावन पहली हो गई बलवंत राय महता समीती कब बनी उननिस सो सत्तावन में उसके बाद हमको क्या करना है ये तीन नाम और याद रखना है 704, 117, 112 794, 117 and 112 ये क्यों याद रखना है कि ये सन हम इसमें जोड़ते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे यहां देखिए हमने 77 में 7 जोड़ात क्या बना 64 तो अगली जो समिती है 2 हो गया स, स मतलब सादिक अली समीती सादिक अली समीती कब बनी 57 में हमने ये साज जोड़ दिया ये साज जोड़ा 57 में साज जोड़ा 64 मरला 1964 में तो बलवंत राय मेता समीती 57 में बनी उसमें सेवन जोड़ा 64 आ गिया तो बस मरला सादिक अली समीती स से सादिक अली समीती कब बनी 1964 में अगली गी बस गी गी मरलब गिर्धारी लाल व्यास समीती कब बनी तो साधी कली समीती 64 में बनी थी 64 में क्या जोड़ा? 9 ये 64 में 9 जोड़ा तो 73 बना मलब 1973 में बनी गिर्धारी लाल व्यास समीती बस गी आदा आ से अशोग महता समीती अशोग महता समिती कब बनी? 73 में कौन सी बनी थी? गी मतलब गेधारी लाल व्यास समिती, 73 में हमने ये फोग जोडा, ये फोग तो 77 मतलब 1977 में अशोग महता समिती बनी बसगी अदा, दा मतलब दाते वाला समिती, जी मतलब जी वी के राव समिती, से सिंगवी समिती, सरकारिया आयोग, पी के थुंगन समिती, हरलाल खरगा समिती हरलाल समिती याद रखले तो हो जाया काम हर से हरलाल खरगा समिती डेट देखो अशोक महता समिती हमने 77 में 77 में हमने ये एक जोड़ा 77 में ये एक तो एक जोड़ा 78 मतलब दांते वाला समिती कब बनी 78 में फिर 78 में ये एक जोड़ा हमने ये 78 में एक तो 79 बना मतलब GVK राव समिती बनी 79 में फिर हमने साब जोड़ा ये 7 तो 86 मतलब सिंगवी समिती कब बनी? 86 में फिर 86 में हमने क्या जोड़ा? एक, ये वाला एक तो 87 हो गया मतलब सरकारी आयो कब बना? 87 में फिर 87 में हमने ये 1 जोड़ा तो 88 हो गया मालब P के थुंगन समिती बनी 88 में फिर 88 में हमने ये दो जोड़ा तो 90 मालब 90 हरलाल खरगा समिती 1990 में बनी तो I hope दोस्तों कि ये ट्रीक आपको समझ में आई होगी बस गी अदा जी से SP है 1957, 754, 117, 112 यदि ये दो लाइन आप याद रखते हो तो ये सारी समितियां आपको easily याद हो सकती है ठीक I hope कि आपको अच्छा लगा होगा यदि येसा लगता हो कि इसको यदि किसी दोस्त के साथ शेर करेंगे तो आपको फाइदा हो उसे भी फाइदा है यदि वो भी पटवरीक तयारी कर गा है तो उसके साथ शेर कर सकते है उसे फाइदा होगा आपको फाइदा होगा दोनों का फाइदा है यदि तो शेर कीजिए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करें अच्छा लगा हो तो ना अच्छा लगा हो तो भी कमेंट्स करें ताकि मैं अच्छे वीडियो आपके लिए बना सकूँ वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद